Hello friends, welcome to Student Pedia. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं cuet PG application form कैसे फिलअप करनी है, सब पे बात करेंगे। यहाँ पर सारे डिटेल्स आपको बताऊंगा। आप जो है किसी के लिए भी अप्लाई कर रहे हो, चाहे बीएड के लिए या एमएससी एमए के किसी भी कोर्स के लिए, यहाँ पर इस वीडियो को देख सकते हैं आप। और जो है हम पूरे प्रोसेस की बात करने वाले हैं, रजिस्ट्रेशन से लेकर एडमिशन फॉर्म तक की। तो यहाँ पर जो है अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर ली हो तो यहाँ पर स्किप कर सकते हैं वीडियो को और जो है डायरेक्टली देख सकते हैं कैसे फॉर्म फिलअप करना है। और देखिए काफ़ी लोगों को यहाँ पर जो है साइट भी नहीं मिल रही थी, तो सिंपली आप सर्च करेंगे सीयूईटी, यहाँ पर गूगल में आप देख सकते हैं, मैंने भी सर्च करा है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सीयूईटी एनटीए नाइसिन, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो है नीचे आ जाइएगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा registration for CUET PG 2022, यहाँ पर उस पर क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद देखिए बोला गया है लॉगिन करने के लिए, पर यहाँ बोला है only registered candidate sign in. तो यहाँ पर अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर ली है तो साइन इन कर लेंगे, क्योंकि आपके पास Application Number होगा यहाँ पर और पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया होगा वो होगा। तो अगर आपके पास नहीं तो न्यू रजिस्ट्रेशन में आपको क्लिक करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, न्यू रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। और देखिए यहाँ पर जो है आपको बता दूँ, पहले अगर आप मोबाइल से फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो यहाँ पर डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसे आपको ऑन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद जो है न्यू रजिस्ट्रेशन में आप जाएंगे। रजिस्ट्रेशन में बोला गया है रजिस्ट्रेशन करने, और उसमें जो है आपको काफ़ी कुछ बताया गया है। जैसे बोला गया है डाउनलोड कर लेना है इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, अगर नहीं करेंगे तो भी चलेगा, पर जो है कोड वगैरह सब कुछ यहाँ पर मेंशन इसलिए कर लीजिएगा आप, क्योंकि कोड सेलेक्ट करना होगा आपको। साथ में फ्री की बात की गई है यहाँ पर, और जो है एडिशनल फॉर्म फिलअप करते हैं तो यहाँ पर अलग से फी चार्ज करेंगे, ये वो भी आपको बता दी गई है। उसके बाद जो है नीचे आ जाइएगा सारे डिटेल्स बढ़ के, और जो है फिर यहाँ पर क्लिक here to proceed कर देना है। क्लिक here to proceed करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपसे नाम पूछा जाएगा, जो कि सर्टिफिकेट में होगा वही नाम दीजिएगा। फादर्स नेम बताना है, मदर्स नेम बताना है, डेट ऑफ बर्थ जो होगा वो बताइएगा। फिर जेंडर आपको सिलेक्ट करनी है, जेंडर सेलेक्ट करने के बाद जो है नेशनलिटी बतानी है आपको, किस देश से आप हैं। फिर आइडेंटिटी टाइप बतानी है, आइडेंटिफिकेशन नंबर बताना है, इसमें आधार कार्ड नंबर अगर आप चूज़ करते हैं तो उसका नंबर आप दे दीजिएगा। फिर प्रेजेंट एड्रेस आपको बताना है, जहां आप रह रहे हो उसकी एड्रेस आप दे सकते हैं यहाँ पर। उसमें क्या क्या तो देखिए परमिश बताना है आपको, कहाँ रहते हैं, सब लोकेलिटी बताना है, लोकेलिटी बताना है, country, state, district, pin code जो भी जो भी हो गया डिस्ट्रिक्ट का वो बता दीजिएगा। पिन कोड देख लीजिएगा नेट पे अगर पता ना हो तो। फिर मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर देना है, कंफर्म करना है मोबाइल नंबर, और एक्टिव देंगे, याद रखें मेल और ये एक्टिव दीजिएगा, इसी पे आपका जो है आने वाला है रजिस्ट्रेशन नंबर जो आप भी रजिस्ट्रेशन करेंगे। फिर ईमेल आप दे देंगे, कंफर्म करेंगे ईमेल। अल्टरनेटिव आपको जो है ऑप्शनल नंबर यहाँ पर दे देना है, जैसे आपका जो है फ़ोन खो जाता है तो यहाँ पर जो है उस टाइम पे काम आएगा। सेम एज प्रेजेंट एड्रेस आप कर सकते हैं, अगर एड्रेस आपका सेम है, एक ही एड्रेस है। अगर अदर एड्रेस है जहाँ परमानेंट एड्रेस हो, जहाँ आप हमेशा से रहते हो वहीं आपका घर हो, तो वो आप यहाँ पर दे दीजिएगा। उसमें भी सेम आपको बातें यहाँ पर बतानी होगी। उसके बाद जो है पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड में देखिए आपको कैसे क्रिएट करना है, काफ़ी लोगों को इस पर भी प्रॉब्लम होती है। तो आपको जो है एक स्मॉल लेटर के अल्फ़ाबेट चूज़ करने हैं, ए से जेड तक में कोई भी आप चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ पर जो एक या दो यहाँ पर चूज़ कर लीजिएगा, मिनिमम एट है तो दो ही चूज़ कीजिएगा यहाँ पर। फिर जो है आपको कैपिटल लेटर यूज करना है ए से जेड तक का। फिर जो है यहाँ पर जो है आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको नंबर यूज करना है, वन से लेकर नाइन तक कोई भी नंबर यूज कीजिए, टेन तक यहाँ पर जो है उसके बाद करना क्या है तो यहाँ पर जो है आपको स्पेशल लेटर भी यूज़ करना है। स्पेशल स्पेशल लेटर में हज भी आ जाएगा, आपका एट द रेट भी आ जाएगा। तो यहाँ पर कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, आप यूज़ कर लेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर करना क्या है, सिक्योरिटी पिन आपको देनी है। सिक्योरिटी पिन इसे कॉपी कर लीजिएगा यहाँ पर और सबमिट कर लीजिएगा। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपके पास मैसेज आ जाएगा। मैसेज कहाँ आएगा तो देखिए ये मोबाइल पर आएगा आपके पास और मेल पर। यहाँ पर मोबाइल पर ये क्या रहने वाला है, Registration Number, जिसके हेल्प से आप यहाँ पर लॉग इन करेंगे। तो फिर जो है होम में चले जाइएगा यहाँ पर। उसके बाद जो है आपको Application Number जो कि मिल गया है, Registration Number, उसे डालकर यहाँ पासवर्ड जो आपने क्रिएट करा था दीजिएगा। और जो सिक्योरिटी यहाँ पर पिन देखने को मिल रही है उसे यहाँ पर देना है और उसके बाद साइन इन कर लेना है। साइन इन करने के बाद ये जो है आपका ओपन हो जाएगा। करने के बाद आपके पास इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा जिसमें आपको बोला जाएगा Application Form FILLUP करने और फी पेमेंट करने। तो सिंपली आपको Application Form FILLUP करने चले जाना है। उसमें जो है सबसे पहले कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो आपने दिया था ऑलरेडी आपने हो गया होगा। पर्सनल डिटेल्स देनी है, आधार कार्ड डिटेल दे दीजिएगा यहाँ पर। डिटेल देने के बाद जो है अब आना है आपको अप्लाई फॉर एग्जाम और सेंटर डिटेल्स में। तो ये जो है सबसे ज़रूरी है, इसे ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर जो है टेस्ट पेपर आपको चूज़ करना है। अब टेस्ट पेपर बुलेटिन में आप देख लीजिएगा, जैसे मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ P G Q P zero one, ये जो है बी एड के लिए है, यानी यहाँ पर अगर मुझे बी एड एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना है तो मैं इसे चूज़ करूंगा। और जो है अगर मुझे बी एच यू के लिए देना है बी एड एग्जामिनेशन तो उसके लिए अलग कोड होगा। तो आप जो है कोड देख लीजिएगा। जैसे मैं यहाँ पर P G, P G Q P one seven select कर रहा हूँ तो ये जो है ज्योग्राफी के लिए है, तो जो भी ज्योग्राफी के लिए एंट्रेंस देंगे उसे ये चूज़ करना है। तो आप जो है जितने यहाँ पर मन हो आपको आप चूज़ कीजिए। यहाँ पर जो है कुछ लिमिट भी है वो देख लीजिएगा आप यहाँ पर। और जो है उसे चूज़ करने के बाद करना क्या है, आपको सेंटर आपको देना है, आप प्रेफरेंस आपको देनी है। तो यहाँ पर जो है कोई भी आपने सेंटर दे दीजिएगा। यहाँ पर झारखंड से है तो झारखंड के सेंटर, उत्तर प्रदेश से है तो उत्तर प्रदेश से। फिर जो है गार्जियन के बारे में बताना है या पेरेंट्स के बारे में, वो क्या कर रहे हैं काम, वो उनकी डिग्री क्या है, अदर क्वालिफिकेशन भी बताना है आपको, मदर क्वालिफिकेशन भी बताना है, ठीक है। ये जो है आप यहाँ पर दे दीजिएगा यहाँ पर। उसके बाद जो है करना क्या है तो सिक्योरिटी पिन यहाँ पर मांगा जाएगा, उसे यहाँ पर कॉपी कर लीजिएगा। सिक्योरिटी पिन को कॉपी पेस्ट करने के बाद जो है सिंपली आपको करना क्या है, आपको आ जाना है नेक्स्ट डिटेल्स में, जो कि यहाँ पर सब्जेक्ट और लैंग्वेज यूनिवर्सिटीज़ की होगी। यहाँ पर जो है हमने तो कोड सेलेक्ट कर लिया था, पर हमने यहाँ पर बताया नहीं था कौन सा यहाँ पर क्वेश्चन पेपर मीडियम हमारा रहेगा, कौन से लैंग्वेज में रहेगा, किन कौन कौन सी यूनिवर्सिटी के लिए हम दे रहे हैं। तो हमने जैसा यहाँ पर बीएड के लिए सेलेक्ट किया था कोड, अब जो है यहाँ पर बोला गया है सब्जेक्ट लैंग्वेज, तो यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर जो है एग्जाम नहीं ले रही है लैंग्वेज का, तो यहाँ पर जिनकी लैंग्वेज की एग्जाम होगी उनको सेलेक्ट करना होगा लैंग्वेज। अब यहाँ पर जो है क्वेश्चन पेपर आपको सेलेक्ट करना है कौन से मीडियम में आप लेंगे। हिंदी अगर चाहते हैं तो हिंदी में क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर इंग्लिश चाहते हैं तो इंग्लिश में जो है क्लिक करना है। उसके बाद यूनिवर्सिटीज़ आपको बताया गया है, सेलेक्ट ऑल भी कर सकते हैं या किसी पार्टिकुलर यूनिवर्सिटीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उस पर आप क्लिक कर सकते हैं इंडिविजुअली। उसके बाद जो है सेकंड हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा था P G Q P one seven, ये ज्योग्राफी के लिए था। तो ज्योग्राफी के लिए जितने भी कॉलेजेस हो जाएंगे सेम यहाँ भी करना है आपको। इंग्लिश लेना चाहते हैं इंग्लिश के लिए क्लिक कीजिएगा, फिर यूनिवर्सिटी सेलेक्ट ऑल भी कर सकते हैं, इंडिविजुअली भी आप कोई भी यूनिवर्सिटी चूज कर सकते हैं। तो ये आपको ख्याल रखना है। और अदर अगर मैंने यहाँ पर कोड चूज़ किया होगा टेस्ट पेपर तो उसके लिए भी आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना होता।
फिर जो है सिक्योरिटी कोड यहाँ पर होगा, उसे यहाँ पर लिखिएगा, सेव और नेक्स्ट कर दीजिएगा। उसके बाद जो है अदर ऑप्शन आपका आएगा क्वालिफिकेशन डिटेल्स का। क्वालिफिकेशन डिटेल्स में टेंथ, इलेवन, यहाँ टेंथ के बाद जो है आपने ट्वेल्थ करी होगी बोर्ड, उसका डिटेल्स देना है। फिर जो है अभी जो आप होंगे यहाँ पर ग्रेजुएशन में, तो यहाँ पर जो है अपीयरिंग आप देख सकते हैं, रिजल्ट नहीं आई, रिजल्ट आ गई है तो यहाँ पर पास लिख सकते हैं। पासिंग ईयर कौन सा है वो आपको बताना है। यहाँ पर कोर्स आपको बता देना है, जैसे मैं जिसका बता रहा हूँ यहाँ पर वो अभी बी में है, कौन सी यूनिवर्सिटी, तो यूनिवर्सिटी आप देख लीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए यूनिवर्सिटी जो है यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यूनिवर्सिटीज जो है बहुत सारी यूनिवर्सिटीज आपको देखने को मिलेंगी। तो अगर आपकी यूनिवर्सिटी यहाँ नहीं होती तो आखिर पे आइएगा और जो है अदर आप चूज कर सकते हैं। यहाँ पर अदर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा आखिर में। यहाँ पर जो है other university, other recognise board, वो यूनिवर्सिटी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो तो अदर यूनिवर्सिटी भी आप चूज़ कर सकते हैं, वहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। रिजल्ट मोड आप बताइएगा, यहाँ रिजल्ट नहीं आई तो आपको यहाँ पर लिखने की ज़रूरत नहीं, रोल नंबर आप बता दीजिएगा, इंस्टीट्यूशन एड्रेस आपको बता देना है। फिर जो है आपको सिक्योरिटी पिन यहाँ पर देना होगा, जो यहाँ पर मेंशन है उसे ही आप पेस्ट कर दीजिएगा यहाँ पर और सेव नेक्स्ट आपको कर देना है। नेक्स्ट करेंगे तो आप क्या आएगा, तो यहाँ पर आएगा एडिशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स। अब एडिशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स अगर आपने कुछ नेशनल एग्जामिनेशन दिया है तो यस करेंगे, नहीं दिया है तो नो करेंगे और सिंपली सिक्योरिटी कोड देकर आगे बढ़ जाएंगे। अगर दिया है तो उसमें आपको नेशनल एग्जामिनेशन बताना होगा, कौन सा आपने एग्जामिनेशन पास किया। उसके बाद जो है यहाँ पर पूछा जाएगा एग्जामिनेशन पासिंग ईयर कौन सा है, यहाँ पर स्कोर कितना आपका था और सिक्योरिटी पिन आपको देना है, सेव नेक्स्ट कर देना है। डॉक्यूमेंट फिर अपलोड करने का ऑप्शन आता है। डॉक्यूमेंट आप जो है यहाँ पर अपलोड कीजिएगा कैसे, तो देखिए चूज आप फाइल करेंगे, यहाँ पर आपने फोटो ले लीजिएगा फ़ोन पे, यहाँ पर फ़ोन से फिलअप कर रहे हैं तब की बात कर रहा हूँ मैं। यहाँ पर अगर आप वहाँ पोर्टल जाके कंप्यूटर सेंटर में फिलअप करते हैं वो तो खुद से कर देंगे, अगर घर बैठे कर रहे हैं तो बिल्कुल पॉसिबल है वो। यहाँ पर जो है आपको सिंपली करना है, फोटो लेना है, फोटो यहाँ पर अपलोड कर दीजिएगा। केबी के लिए लिमिट दिया हुआ है, तो अगर आपकी क्वालिटी हाई हो जाती है, फोटो की क्वालिटी हाई हो जाती है तो उसे आप कॉम्प्रेस भी कर सकते हैं। कॉम्प्रेसर आपको डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। यहाँ पर आपको फोटो देनी होगी अपनी और सिग्नेचर का अपलोड करना होगा, सिग्नेचर अपलोड करना होगा। सेम आप जो है फोटो ले लीजिएगा, साइन करके उसे फिर अपलोड कर दीजिएगा, यहाँ आसानी से अपलोड हो जाएगा। अपलोड इधर इधर से आप कर सकते हैं, ठीक है। अपलोड डॉक्यूमेंट कर दीजिएगा। अपलोड करने के बाद सेव और नेक्स्ट कर देना है और फिर फाइनल सबमिट में चले जाना है। फाइनल सबमिट में रिव्यू के लिए आएगा, एप्लीकेशन फॉर्म रिव्यू करने के लिए आएगा। यहाँ पर आपको देखना है सारे डिटेल्स मैच कर रहे हैं या नहीं, जहाँ मैं अप्लाई करना चाह रहा था वो अप्लाई हुआ या नहीं, और फिर जो है आपको सबमिट कर देना है, डन कर देना है और फिर फिर आपको जो है यहाँ पर पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट में चले जाना है आपको और फिर जो है आप पेमेंट कर लेंगे। फी पेमेंट में आप जाएंगे और फिर जो है आपको पेमेंट करना होगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये आप याद रखिए, यही प्रोसीजर आपको फॉलो करनी है। बीच में अगर काफ़ी बातें रह जाती हैं तो अगर आपको किसी में कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा अपडेट करने की। Thanks for watching, best of luck.